आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे ciplox और ciplox डी दोनों ही आई ईयर ड्रॉप्स के बारे में। इन दोनों ड्रॉप्स को हम अपने आई और ईयर में यूज करते हैं इन्फेक्शंस के टाइम पे, एलर्जी के टाइम पे। तो गाइस देख लेते हैं सबसे पहले इन दोनों आई ईयर ड्रॉप्स के बारे में। तो गाइस यहाँ पे आप देखोगे तो इन दोनों को इस सिप्ला कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया हुआ है, जो कि इंडिया की टॉप टेन फार्मास्यूटिकल कंपनी है और इसके प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे होते हैं, जो बहुत फायदेमंद होते हैं आपके लिए। तो गाइस सबसे पहले इन दोनों का हम यूज किस में करते हैं, तो जैसे कि कान दर्द हो गया, आंखों के एलर्जी हो गया, इसमें करते हैं। कैसे होता है ये, मतलब कि क्या क्या कारण है जिसकी वजह से आपके जो कान है वो दर्द हो रहा हो और उस टाइम पे हम इसका यूज करें। तो गाइस सबसे पहले आ गया मिडल ईयर इन्फेक्शन। जब बैक्टीरिया ग्रो होना स्टार्ट हो जाते हैं आपके ईयर वाले रीजन में, तो गाइस उस टाइम पे भी हम इसका यूज करते हैं। दूसरा है स्विमर ईयर, जब कान के अंदर जो है वो पानी चला जाता है आपके नहाने की वजह से या स्विमिंग करने की वजह से। तीसरा है ईयर बड ट्रॉमा। इस दौरान क्या होता है कि हम अपने कान को क्लीन करने के लिए बड्स का यूज करते हैं जिससे वो क्लीन हो जाए और उसकी वजह से हमें पेन होने लगता है। और कुछ कॉमन अगर मैं बात करूं जिसकी वजह से मोस्टली लोगों का ये कान में दर्द होता है, वो है लंबे टाइम तक ईयरफोन यूज करने की वजह से। उस टाइम पे हम इन दोनों का ही यूज करते हैं। और गाइस अगर हम बात करें कि आँख के रिगार्डिंग, तो अगर आंखें आपके आंखों में किसी तरह की परेशानी है, जैसे आंखों से धुंधला दिख रहा है या फिर आंख जो है वो आपके लाल हो चुके हैं किसी चोट लगने की वजह से, या आंखों में आपके जो है वो इन्फेक्शन है, धूल मिट्टी हो गया, प्रदूषण, इन सब की वजह से इन्फेक्शन हुआ है तो या एलर्जी हुआ है, तो उसके लिए भी हम इन दोनों का यूज़ करेंगे। दोनों का ही काम क्या है, दोनों के अंदर जो सिप्रोफ्लॉक्सासिन है मेन, उसका काम यही है कि आपके बैक्टीरिया इन्फेक्शन को ठीक करने का, और जो काम होता है आपके पेन रिलीफ करने का, आपके कान के अंदर या आंखों में खुजलीपन हो रहा हो उसको ठीक करेंगे, इरिटेशन को ठीक करेंगे। और मेन जो आप इसके अंदर देखोगे ना डेक्सामेथासोन, तो इसका मेन काम होता है इन्फ्लामेशन को ठीक करने के लिए। तो गाइस आप समझ गए होंगे इन दोनों का ही यूज़ हम कब कब करते हैं और कहाँ करते हैं, जिसमें आपको ciplox डी ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा इसका यूज़ करने से। और गाइस ये हो गया इन दोनों के बारे में। और गाइस अब डोज के बारे में बात कर लें। सबसे पहले डोज अपने डॉक्टर के प्रिस्क्राइब से ही इसका यूज़ करें। इसका नॉर्मली हम देखा जाए तो चार टाइम्स यूज़ करते हैं, दो दो ड्रॉप अपने कानों में डाल करके या अपने आंखों में डाल करके, एक से दो ड्रॉप अपने आंखों में और कान में दो ड्रॉप डालना ही है। तो गाइस ये हो गया इसके बारे में, डोज के बारे में। कुछ हम साइड इफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि अगर आपको कुछ ऐसा प्रॉब्लम लग रहा हो जैसे रैशेस और ईचिंग, खुजलीपन अपने स्किन पे, या फिर सूजन हो रहा हो आपके फेस पे या फिर माउथ पे, या फिर मसल पेन हो रहा हो इसके यूज़ करने के बाद, तो आपको अपने डॉक्टर के पास जाके बताना है, because ये कुछ साइड इफेक्ट्स किसी किसी को देखने को मिल जाते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।